हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक लेटेस्ट अपडेट निकल करके आ रही है एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को PNB और L&T Ltd के साथ में टोटल में नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मवाना शुगर्स लिमिटेड। अभी ये जो वीडियो है मैं मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो जितने भी शेयर्स के आप करंट प्राइस देख रहे हैं ये सभी के सभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन के क्लोजिंग प्राइस हैं। अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे मवाना शुगर्स का जो शेयर है पॉइंट फोर परसेंट के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो नाइन्टी सेवन रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मवाना शुगर्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में चार रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अपने आप में ही काफी ज्यादा शानदार, काफी ज्यादा बेहतरीन डिविडेंड अनाउंस किया गया है। सिंपली अगर आप डिविडेंड वैल्यू को कंपनी के शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा चार परसेंट से ज्यादा का डिविडेंड है ये। और ये जो अनाउंसमेंट है कल सैटरडे के दिन, सॉरी परसों सैटरडे के दिन हुआ था, तो आज मंडे के दिन आपको इस कंपनी के शेयर पे एक काफी खतरनाक तेजी देखने को मिलने वाली है। जरूर से कंपनी के शेयर पे आपकी नजर बना के रखिएगा। बाकी डिविडेंड को देने की एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एम्बिका कॉटन मिल्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें लगभग ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है one thousand five hundred and ninety five rupees के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एम्बिका कॉटन मिल्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थर्टी फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पैंतीस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अगेन ये भी एक काफी अच्छा डिविडेंड अनाउंसमेंट है, बट इसको देने की भी जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा definitely I let you know. अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जयंत एग्रो ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी का जो शेयर है टू हंड्रेड एंड फोर्टी वन rupees के ऊपर में क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो जयंत एग्रो ऑर्गेनिक्स ने जो है यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड, जो कि वन टाइम स्पेशल डिविडेंड है, और साथ ही साथ में अपना फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया गया है टू पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे ढाई रुपए का डिविडेंड मिलेगा और वहीं जो यहाँ पे फाइनल डिविडेंड है वो अनाउंस किया गया है फाइव रुपीस का। टोटल में पांच और ढाई यानी कि साढ़े सात रुपए, सेवन पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का डिविडेंड जो है आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में दिया जाएगा, जो कि अगेन एक काफी अच्छा डिविडेंड वैल्यू बन जाता है। एंड इसको देने की भी एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर ही दूंगा, तो डेफिनेटली आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अल्फालॉजिक टेक्सिस लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला था और थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री रुपीज के ऊपर में जो है कंपनी का शेयर क्लोज हुआ था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो अल्फा लॉजिक टेक्सिस ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है fourteen S to forty eight के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 48 शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको 14 शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। टोटल में जो आपके 48 शेयर्स हैं वो 62 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर 48 शेयर्स के ऊपर में 14 शेयर्स का Bonus दे दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कामधेनु वेंचर्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.8% के करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ था और 170 रुपीस का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो कामधेनु वेंचर्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फोर्टीन्थ ऑफ जून यानी कि चौदह जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है L&T Ltd. L&T का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग एक परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला था और three thousand six hundred and twenty one rupees के ऊपर में क्लोज हुआ था। अब अगर L&T की तरफ से निकली एक बड़ी अपडेट को मैं कवर करूं, बेसिकली यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने भी चॉइस ब्रोकिंग का नाम डेफिनेटली सुना होगा। अब चॉइस ब्रोकिंग ने जो है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो फोर थाउजेंड रुपीस का दिया है। तो लगभग तीन हजार छह सौ इक्कीस रुपए से लेकर के चार हजार रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ में चॉइस ब्रोकिंग ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीस का रहेगा। तो चौंतीस सौ रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है चॉइस ब्रोकिंग ने प्रोवाइड किया है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में। लगभग मोटा मोटा दस परसेंट का एक अपसाइड मोमेंटम जो है यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट कर रहा है L&T के शेयर के ऊपर में। एंड आपको बता दूं L&T फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी ज्यादा स्ट्रांग है, सभी को पता है। कंपनी के अगर हम वैसे मार्केट वैल्यू की बात करें, सबको पता है कंस्ट्रक्शन की जब भी बात आती है L&T One of the top most bidders में से एक रहता है एंड ज्यादातर प्रोजेक्ट्स जो है L&T काफी इजीली यहाँ पे जीत लेता है। एज सच कंपनी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंडिया के टॉप मोस्ट कंपनीज या फिर ब्लू चिप स्टॉक्स की अगर बात करी जाए तब भी L&T का नाम जरूर से सामने आता है। तो एज सच कंपनी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है एंड आपका इन्वेस्टमेंट भी काफी हद तक यहाँ पे रिस्क फ्री हो जाता है। और वहीं अगर हम बात करें चार हजार रुपए के टारगेट की, यह आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है, तो डेफिनेटली L&T Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और जरूर से कंपनी के शेयर के ऊपर में आपकी नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है PNB housing finance. PNB housing finance का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.7% के करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 793 रुपीस का था। अगर कंपनी की तरफ से आ रही एक बड़ी अपडेट को मैं कवर करूं तो बेसिकली यहाँ पे VLA Ambala करके एक SEBI registered independent research analyst है जो कि काफ़ी अच्छा भी है क्योंकि कई बार पास्ट में भी इनके रिकमेंडेशंस काफ़ी अच्छे साबित हुए हैं। अभी VLA Ambala ने जो है यहाँ पे PNB housing finance के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो नाइन हंड्रेड रुपीस का दिया है। तो लगभग सेवन नाइंटी थ्री रुपीस से लेकर के नाइन हंड्रेड रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे VLA Ambala expect करके चल रहा है PNB housing finance के शेयर के ऊपर में। अब देखा जाए लगभग तेरह चौदह परसेंट का एक अपसाइड पोटेंशियल बन जाता है जो कि VLA Ambala expect कर रहा है PNB housing के शेयर के ऊपर में। साथ ही साथ में VLA Ambala ने जो है स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी टू रुपीस का रहेगा। तो सेवन फोर्टी टू रुपीस का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है इस ब्रोकरेज फर्म ने PNB housing finance के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड किया है। अब इंडिपेंडेंट रिसर्च एनालिस्ट तो है, सही बात है, बट क्योंकि सेबी रजिस्टर्ड है कहीं ना कहीं एक ट्रस्ट फैक्टर हमारे पास में आ जाता है। और PNB housing finance भी कोई ऐसी छोटी मोटी कंपनी या फिर कोई पेनी स्टॉक नहीं है जिसके अंदर ज्यादा रिस्क इन्वॉल्व हो, तो कहीं ना कहीं देख सकते हैं एक स्टेबल कंपनी है, जानी मानी कंपनी है, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट बैक्ड भी आप इसे कह सकते हैं। और वहीं बात करें नौ सौ रुपए के टारगेट की, शॉर्ट टर्म का आपका टारगेट रहने वाला है। जरूर से अगर आप लोग चाहें PNB housing finance के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के अंदर आपको नाइन हंड्रेड रुपीज का टारगेट जो है अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो जरूर से PNB housing finance और L&T Ltd दोनों कंपनीज के शेयर्स को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.